आज एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत हमारे इस वीडियो के साथ। और आज आप लोग देख रहे हैं ये जो छोटी दूधी है, ये इससे आज हम आप लोगों को बताएंगे कि इसके होने वाले फ़ायदे क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं और ये कितना लाभकारी। ये देख सकते हैं ये एक बेल होती है जो कहीं पर भी आसानी से आपको मिल जाएगी, रोड के किनारे या फिर मेड़ में, खेत के या फिर नाली के कहीं पर आसपास आपको आसानी से ये मिल जाएगी छोटी दूधी। इससे आज हम आपको बताएंगे कि इससे क्या-क्या फ़ायदे हैं और इससे बहुत ही अच्छे लाभकारी फ़ायदे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो छोटी दूधी है, इससे हम आज बताएंगे कि इसके लिकोरिया जो बीमारी होती है उसको कैसे सही करना है। इस छोटी दूधी को आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह की इसकी पत्तियां होती हैं और कुछ इस तरह से ये छैली हुई दिखाई देती है। जो इसमें एक ही पेड़ है जो काफ़ी बड़ा है और ऐसे ही काफ़ी बड़े-बड़े पेड़ हो जाते हैं। तो इससे हम आज आपको बताएंगे कि लिकोरिया जो हो जाता है उसको कैसे सही करें। श्वेत प्रदर की जो समस्याएं हो जाती हैं उसको सही करने के लिए ये बहुत ही अच्छी छोटी दूधी है। इससे बहुत ही जल्द और बहुत ही अच्छा दवाई है ये, जो आपको बिल्कुल फ्री का नुस्खा है, जो आप घर पर ही आसानी से अपना इसको इस्तेमाल करके अपनी बीमारी को दूर कर सकते हैं। तो चलिए हम आप लोगों को बताते हैं आपको कि इसको कैसे इसका यूज़ करना है और ये कितने दिनों तक आपको ये करना है, जिससे आपकी लिकोरिया जैसी बीमारियां, महामारी बहुत ही जल्दी आसानी से बिल्कुल सही हो जाएगी और बगैर एक रुपये खर्च किए बिना। तो आप लोग देख सकते हैं इसको क्या करना है कि ये जो इतनी लगी हुई है इसको काफ़ी मतलब इसको आधा देख सकते हैं यहाँ से इतना आधा तोड़ लें आप लोग और इसको आधा जैसी ये पत्तियां हैं इसको पूरा तोड़ लें और इसको तोड़ने के बाद धो लें काफ़ी अच्छी तरीके से। फिर इसको पीस लेना है। पीसने के बाद इसमें एक दो काली मिर्च डाल लें और काफ़ी मतलब ज़्यादा नहीं तोड़ना है, मतलब पच्चीस से तीस इसकी वो जो टहनी है इसको तोड़ लें। पच्चीस से तीस इसको तोड़ लें कि इतना तोड़ लें कि आप जितना पी सकें। तो इसको जैसे ये देख सकते हैं आप लोग, यही पच्चीस से तीस ऐसी टहनी ये तोड़ लें। तो इसको तोड़ने के बाद जब आप पीसेंगे तो इसमें से दो से तीन काली मिर्च आप लोग डाल लें। फिर इसको इतना बारीक बिल्कुल पीसने, बिल्कुल इसमें पानी नहीं डालना, सिर्फ ऐसे ही पीसना है। इसको पीसने के बाद एक दो दो एक दो बूंद आप पानी इसमें डाल सकते हैं। पीसने के बाद बिल्कुल जब ये पेस्ट ऐसा बन जाए, इसको सुबह शाम रोज़ खाली पेट, सुबह खाली पेट लेना है, उसके दो घंटे बाद खाना या नाश्ता आपको करना है।
ऐसा अगर आप 20 से 25 दिन अगर आप करते हैं तो आपकी ल्यूकोरिया जैसी बीमारी और धात जैसी बीमारियां बहुत ही जल्द सही हो जाएगी। जिस किसी को भी ये समस्या हो वो ये नुस्खा फ्री का नुस्खा है जो आप कर सकते हैं बिल्कुल घर पर बगैर एक रुपए खर्च किए के बिना। तो ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है जो आप ये 20 से 25 दिन अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी श्वेत प्रदर जैसी कैसी भी बीमारी हो बहुत ही जल्द सही हो जाएगी। इसको छोटी दूधी के नाम से जानते हैं, ये आप लोग देख सकते हैं ये। और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए जिनको भी ये समस्या हो और वो भी इसका लाभ उठा सकें। बिल्कुल फ्री का नुस्खा है, बहुत ही अच्छा ये नुस्खा है जो आप कहीं पर भी आपको ये देखने को मिल जाएगी, खेत के किनारे या फिर आपके बगीचे के आसपास या फिर मेड़ में या फिर आप घर के बाहर या कहीं पर भी नाली के किनारे आपको ये देखने को मिल जाएगी, जैसा कि आप ये लोग आप ये देख सकते हैं। तो आप लोग पहचान लीजिए, देखिए और इसको लोगों तक शेयर कीजिए। जिस किसी को भी इस समस्या है वो अपना कोई बताता नहीं है तो उसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, जिसको भी आप शेयर कर सकें। तो वो भी फ्री का बिल्कुल नुस्खा है जो बिल्कुल एक रुपए की, की बिना खर्च किए बिल्कुल फ्री का नुस्खा अपना आजमा सके। और अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए।